हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आज हम पढ़ेंगे लिंग। किसके बारे में बेटा? लिंग के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले ये पिक्चर्स देखिए। आदमी खाना खा रहा है, लड़का पढ़ रहा है, सूरज चमक रहा है, औरत खाना बना रही है, लड़की नृत्य सीख रही है, पतंग उड़ रही है। इन सब वाक्यों में आदमी, लड़का, सूरज, औरत, लड़की, पतंग, ये सब क्या हैं? लिंग। लिंग क्या होता है? संज्ञा शब्द के जिस रूप से स्त्री जाति या पुरुष जाति के होने का पता चले उसे लिंग कहते हैं। क्या होता है बेटा लिंग? कि संज्ञा शब्द के जिस रूप से उसके स्त्री जाति या पुरुष जाति, यानी वो स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, औरत है या आदमी है, जो भी है उसके बारे में उसका पता चलता है, इसे ही हम कहते हैं लिंग। तो बेटा समझ आया ना आप सबको कि लिंग क्या होता है? स्त्री जाति या पुरुष जाति का जिसके पता चले। अब हम पढ़ते हैं आगे लिंग के भेद। लिंग के कितने भेद होते हैं? लिंग के दो भेद होते हैं। कौन कौन से? पुल्लिंग, स्त्रीलिंग। तो लिंग के बेटा कितने भेद? दो भेद, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग, ये दोनों इसके भेद होते हैं। अब पुल्लिंग, पुल्लिंग क्या होता है? जिन संज्ञा शब्दों से उनके पुरुष जाति के होने का पता चलता है उन्हें पुल्लिंग कहते हैं। जैसे लड़का, अध्यापक, शेर, वर, नौकर आदि। बेटा इन सबको देख के हमें साफ पता चल रहा है ये सब किसके हैं? पुरुष जाति के हैं, क्योंकि लड़का है, अध्यापक, शेर, वर, नौकर, ये सब कौन? आदमी के तरफ इशारा करते हैं कि ये पुरुष जाति के हैं। तो अब हम पढ़ते हैं स्त्रीलिंग। जिन संज्ञा शब्दों से उनके स्त्री जाति के होने का पता चलता है उन्हें स्त्रीलिंग कहते हैं। जैसे लड़की, अध्यापिका, शेरनी, वधू, नौकरानी आदि। तो ये सब भी हम देखेंगे तो जैसे इसके अंदर लड़की है, अध्यापिका है, शेरनी है, वधू है, नौकरानी है, ये सब क्या है? किसी स्त्री के होने का बोध कराते हैं। इससे हमें साफ पता चलता है कि ये सब लिंग के कौन से भेद के हैं? स्त्री लिंग के हैं। आइए अब हम इनके उदाहरण देखते हैं। इन सब के लिए अलग अलग उदाहरण यहाँ आपको मैं बताती हूँ, जिससे हमें पता चलेगा कि लिंग कैसे अलग अलग है। जैसे माता, पिता, भाई, बहन, चाचा, चाची, बेटा, बेटी, मोर, मोरनी, शेर, शेरनी, दादा, दादी, मामा, मामी। इन सबको अगर आप ध्यान से देखोगे तो एक तरफ़ इसमें कहीं ना कहीं स्त्रीलिंग भी है, पुल्लिंग है। जिसके एक साइड स्त्रीलिंग है, दूसरी तरफ़ उसका बदल के हमने स्त्रीलिंग कर दिया है। जैसे माता का पिता किया, ऐसे ही हमने जैसे चाचा पुल्लिंग है तो दूसरी जगह उसका चाची स्त्रीलिंग हो गया।